Good morning students. Welcome to online class provided by MDN Public School Kalayat. So students, हमारा जो चैप्टर नंबर टू चल रहा है operations involving large numbers previous topic में हमने एडिशंस के सम समझाए थे आपको। और आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है पेज नंबर सिक्सटीन पर सब्ट्रैक्शन सब्ट्रैक्शन मीन्स घटाना। सब्ट्रैक्शन का क्या मीनिंग है? घटाना। घटाते देखिए कैसे हैं। जैसे एट माइनस फोर, एट में से फोर को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा आंसर हमारे पास? फोर। तो आज जो आपका एग्जाम्पल नंबर थ्री है, मैंने इसे नोटबुक पे राइट किया है ताकि आप इसे समझ सकें। तो देखिए, आप सबसे पहले जो क्वेश्चन है उसको according to their place values write करेंगे। तो मैंने प्लेस वैल्यू लिख लिया है यहाँ पर और उसी के अंडर डिजिट्स को मेंशन कर दिया है। ये दोनों के हेड पर देखिए क्या है, इधर भी लैख है, इधर भी लैख है। इन दोनों के हेड पे क्या है, इधर टेन थाउजेंड है, इधर थाउजेंड है। तो ये क्या बन गया, eighty eight lakh forty three thousand five hundred seventy six minus घटाना क्या है इसमें से, sixty four lakh fifty nine thousand six hundred eighty six. तो अब यहाँ पर कुछ टर्म्स लिखी गई है, after borrowing, minuend, subtrahend and difference. तो मैं one one by one one करके आपको ये समझाऊंगी कि क्या मीनिंग्स हैं इनके। सबसे पहले देखिए मिन्यूएंड। मिन्यूएंड क्या होती है? बिगर टर्म, जो बड़ी टर्म होती है। जैसे देखिए आप सिक्स में से एट को सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि सिक्स क्या है, छोटे डिजिट है, और एट क्या है, बड़े डिजिट है। लेकिन आप एट में से सिक्स को सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। तो जिसमें से जिस डिजिट को सब्ट्रैक्ट करना होता है, जैसे सिक्स को, सिक्स में से सिक्स को सब्ट्रैक्ट करना है, so six is minuend and another six is subtrahend. और आफ्टर बोरोइंग का मीनिंग देखिए क्या है। अब देखिए, अगर आपने एक होता है आपके पास कैरी और एक होता है आपके पास बोरो। कैरी होता है प्राप्त करना, ले जाना। देखिए जैसे आप सिक्स और सिक्स क्या होते हैं, twelve. Six plus two, six plus six कितने होते हैं, ट्वेल्व। तो ट्वेल्व का यहाँ पर क्या आ जाता, टू, और ऊपर क्या आता, वन, कैरी। कैरी यानी ले जाना, लेकर जाते हैं। कैरी का मीनिंग प्राप्त करना नहीं, ले जाना होता है। तो हम यहाँ पर लेकर जाते हैं ये तो था एडिशन का मेथड। अब सब्ट्रैक्शन में देखिए, यहाँ पर तो देखिए सिक्स माइनस सिक्स कितना हो गया, सिक्स माइनस सिक्स होता है ज़ीरो। अब नेक्स्ट देखिए, मैंने आपको बताया है हमेशा बड़ी टर्म में से छोटी माइनस होती है, सब्ट्रैक्ट होती है, लेकिन छोटी में से बड़ी कभी भी सब्ट्रैक्ट नहीं होती है। तो आप क्या करोगे, सेवन में से एट सब्ट्रैक्ट नहीं होंगे, आप इससे आगे वाली टर्म है जो उससे क्या करोगे, बोरो करोगे, यानी उधार लोगे। तो ये क्या बन जाएगा, सेवनटीन। सो सेवनटीन में से एट को आपको सब्ट्रैक्ट करना है। आप अपने फिंगर्स की हेल्प से क्या कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। सो सेवनटीन माइनस एट कितना होता है, नाइन। अब आपने इधर से बोरो लिया था तो इसके पास कितना बच गया, फाइव की प्लेस पर फोर बच गया। लेकिन अब फोर में से सिक्स सब्ट्रैक्ट होता है, नहीं होता है, क्योंकि फोर क्या है, छोटी टर्म है और सिक्स क्या है आपकी बिगर टर्म है। तो क्या करोगे आप, फिर से बोरो लोगे, ये क्या बन जाएगा, फोर्टीन। फोर्टीन माइनस सिक्स कितने होते हैं, फोर्टीन में से सिक्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे वो कितना हो जाएगा, एट। आप चेक कर सकते हो साथ ही साथ कि आप क्वेश्चन को सही कर रहे हो या गलत कर रहे हो। देखिए नाइन और एट को ऐड करेंगे तो आपका आंसर क्या आएगा, सेवनटीन ही आएगा। सिक्स और फाइव को सॉरी एट और सिक्स को ऐड करोगे तो आपका आंसर क्या आएगा, फोर्टीन ही आएगा। अब आपने इधर क्या दिया था, इन्होंने बोरो किया था, इधर कितना बच गया आपके पास, टू। अब देखिए टू में से नाइन सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं, नो नहीं हो सकते, तो हम क्या करेंगे, अब इधर से बोरो ले लोगे, ये क्या बन जाएगा, twelve. Twelve minus nine, twelve में से नाइन गए, कितना बच गया, थ्री। अब देखिए इधर क्या बच गया, थ्री। थ्री में से फाइव भी सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकते क्योंकि मिन्यूएंड क्या होना चाहिए हमारा, बड़ा होना चाहिए, ठीक है। अब क्या करेंगे हम इधर बोरो लेंगे, ये क्या बन गया, थर्टीन। थर्टीन माइनस फाइव कितने होते हैं, एट। दोनों को ऐड करके चेक कर लीजिए, थर्टीन आता है नहीं। एट एंड फाइव कितने होते हैं, थर्टीन। अब इधर हमारे पास क्या बच गया, सेवन। ये देखिए ये बिल्कुल करेक्ट है, सेवन माइनस फोर, सेवन में से फोर इजीली सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं, तो ये क्या आया हमारे पास, थ्री। और ऐसे ही अब हमने इधर कुछ भी नहीं आ, किसी को बोरो दिया था, कुछ भी उधार नहीं दिया था, ये एज यूजुअल हमारे पास इधर क्या रह गया, एट रह गया। एट माइनस सिक्स कितने होते हैं, टू। एट माइनस सिक्स होते हैं टू। तो देखिए हमारा आंसर क्या आ गया, ये twenty three lakh eighty three thousand eight hundred ninety. और इसी तरह से आपका एग्जाम्पल नंबर फोर दिया गया है। मैं जस्ट आपको आइडिया दूंगी ताकि आप इस क्वेश्चन को अपने आप कर लें। What must be added What must be added.